हेलो बच्चों, आज हम इंग्लिश का Chapter 6 पढ़ेंगे, जिसका टाइटल है the death penalty. Death penalty का मतलब होता है मौत की सज़ा। बहुत बहुत साल पहले अरेबिया जो जगह है, वहाँ पर एक बहुत बड़ी सल्तनत होती थी। सल्तनत का मतलब होता है राज्य। यह बड़ी खुशहाल थी। वहाँ के आदमी बड़े बड़े कारवा लेकर एक जगह से दूसरी जगह व्यापार करने जाते थे और अच्छा प्रॉफिट कमाते थे, फ़ायदा कमाते थे। सुल्तान एक बहुत अच्छा राजा था। वह अपने प्रजा को बड़े प्यार से रखता था, लेकिन उसके दिमाग में एक वह थोड़ा सा पागल टाइप का था। वह अपने वजीर से हर बात में परामर्श लेता था, चाहे वो कार्य छोटा हो चाहे बड़ा हो, लेकिन जो वजीर कह देता था वह उन बातों को मानता था। दुर्भाग्य से सुल्तान का सुल्तान एक <clears throat> चिंता वाला पिता था, क्योंकि उसका जो राजकुमार था उसको लकवे की शिकायत थी और वह अपाहिज हो गया था। उसकी बीमारी इतनी खतरनाक थी कि वह अब अपने आप बेड में, बिस्तर में बैठ भी नहीं पाता था। राजकुमार की बीमारी बड़ी सुल्तान के लिए मुश्किल पैदा कर रही थी और सुल्तान सोचता था कि अब उसके बाद राजा कौन बनेगा। सुल्तान ने अपने राज्य से सभी डॉक्टर या हकीमों को दूर दूर से बुलाया, लेकिन कोई भी राजकुमार को आराम, उस रोग में आराम नहीं दिला पाया। एक बार एक हकीम अपने शिष्य के साथ उस राज्य में आया। वह हकीम बड़ा ही एक्सपीरियंस था, यानी कि तजुर्बे वाला था और उसने अपना बड़ा नाम कमाया था। उसके शिष्य का नाम था खलील और वह भी अपने टीचर की तरह एक अच्छा शिष्य था। उसने, उसके टीचर ने भी, यानी कि हकीम ने उसे अपने काम के, अपने धंधे की बारीकियाँ समझा दी थी। अभी वे दोनों राज्य के बाहर, राज्य की राजधानी के बाहर एक सराय में रुके हुए थे। वहाँ पर उनको पता चला कि राज्य बड़ा ही खुशहाल है, अमीर लोग यहाँ पर रहते हैं, लेकिन सुल्तान अपने वज़ीर की सलाह लेता है हर मामले में और कई बार अन्यायपूर्ण कार्य भी करता है। लेकिन इसी बात की सज़ा राजा को मिली है कि राजकुमार एक अपाहिज है। यह सुनकर खलील ने कहा कि मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि मेरे जो गुरु हैं वो बड़े ही अच्छे हकीम हैं, दवाई देने वाले हैं और ऐसी कोई भी बीमारी नहीं जो कि वो ठीक नहीं कर सकते। तो जिस सराय सराय का मालिक उसको कहता है कि मैं यह बात महल तक पहुँचा दूँगा और जो सुल्तान और हमारे राज्य के जो लोग हैं वो आप सभी के बड़े ही धन्यवाद करेंगे। हकीम ने अपने शिष्य से कहा, तुम देख रहे हो कि मुझे अपनी मंजिल पर बहुत जल्दी पहुँचना है, मेरे पास बहुत कम समय है, इसलिए मैं राजकुमार का इलाज नहीं कर पाऊँगा क्योंकि उसके इलाज में कई हफ्ते लग जाएँगे। जब सराय का मालिक चला गया, खलील ने पूछा, सर ये तो बड़ी अजीब बात है, आपने कभी भी किसी बीमार पर्सन बीमार आदमी के इलाज के लिए मना नहीं किया। आपने बड़े खुश होकर गरीब से गरीब आदमी का भी इलाज किया है और यहाँ तो एक राजकुमार है, फिर आपने उनका इलाज करने से मना क्यों कर दिया? तो हकीम कहता है, क्या तुमने नहीं सुना कि सराय के मालिक ने क्या बताया? उसने बताया कि सुल्तान जो है वो एक मूर्ख आदमी है जो कि वज़ीर की सलाह पर चलता है और ऐसा जो सुल्तान या राजा जो होता है वह बड़ा ख़तरनाक होता है। और हमारा जो ये पेशा है, तो इस बात पर खलील कहता है कि हमारा पेशा हमें इजाज़त नहीं देता कि हम बीमार पर्सन, बीमार आदमी का इलाज ना करें। मेरा ज़मीर बिल्कुल नहीं मानता है कि मैं राजकुमार का इलाज किए बगैर चला जाऊँ।
लेकिन हकीम कहता है कि ये मेरा आखिरी फैसला है और वह जाकर बिस्तर में सो जाता है। लेकिन खलील को बड़ी नींद बड़ी मुश्किल हो जाती है। वह हर, वह बड़े मुश्किल से सो पाता है और ये जान, जानकर कि वह एक बीमार आदमी की मदद नहीं कर रहे, वह सो नहीं पाता है। वह अपने टीचर को बड़ा रेस्पेक्ट करता था और उसकी बातें ना मानने की गुस्ताखी नहीं कर सकता था। इसलिए उसने मन बना लिया कि वह खुद रुक कर राजकुमार का इलाज करेगा। सुबह खलील ने यह बात अपने टीचर को बताई कि सर, मैं आपसे विनती करता हूँ कि अगर आप यहाँ राजकुमार का इलाज नहीं कर रहे हैं तो मुझे इजाज़त दीजिए कि मैं उसका इलाज कर पाऊँ और मुझे आशीर्वाद भी दीजिए। इस बात पर हकीम ने कहा कि ठीक है, लेकिन एक मेरी एक बात याद रखना कि जितनी ज़रूरत है, यानी कि इलाज के, इलाज होने के बाद अगर तुम ज़्यादा देर रुकोगे तो वो तुम्हारे लिए ख़तरनाक होगा। खलील ने अपने हकीम टीचर से इलाज के बारे में बहुत सारी बातें की और वो दोनों अलग हुए। अब खलील सराय मालिक के साथ दरबार में गया। वहाँ उसको जल्दी ही राजा ने बुला लिया। राजा बड़ा ही निराशावान था, लेकिन फिर भी उसने इलाज के लिए हामी भर दी। खलील ने <clears throat> राजकुमार को पूरी तरह से जांचा परखा और एक बहुत लंबी लिस्ट जड़ी बूटियों की लिख दी। जड़ी बूटियाँ लाई गई और वह उनको कूटने, पीटने और चटनी बनाने में लग गया और वह चटनी उसने जो हिस्से राजकुमार के असर बीमारी से पीड़ित थे उन पर लगाया।
और कई गाढ़े भी राजकुमार को पीने के लिए दिए। जो इलाज था वह ठीक ठाक होता रहा और दूसरे ही दिन अच्छे असर दिखाई देने लगे। पहले तो <clears throat> असर थोड़ा सा दिखाई दिया, लेकिन बाद में जो ठीक होने के असर थे वो बड़ी जल्दी जल्दी होने लगे और इस प्रकार बड़ी खतरनाक बीमारी से दो ही हफ़्ते में राजकुमार ठीक हो गया। यह देखकर राजा बड़ा खुश हुआ। उसने बहुत सारे इनाम खलील को दिए और एक हफ़्ते के लिए खुशियाँ मनाने के लिए राज्य में घोषणा कर दी। उन्होंने खलील को <clears throat> राजसी हकीम नियुक्त किया। खलील जाना तो चाहता था, लेकिन राजा के कहने पर वह रुक गया, क्योंकि खलील भी राजसी ठाट बाट को अब पसंद करने लगा था। खलील बड़ा ही समझदार आदमी था। वह राजा को स्वास्थ्य के बारे में तो सलाह देता ही था और इसी के साथ अब वह पॉलिटिकल मैटर्स में भी अपनी सलाह देने लगा और वो राजा को फ़ायदा करती थी। राजा ने भी उसकी बुद्धि को समझा और अब वह वज़ीर की जगह खलील से सलाह मशवरा लेता था। इस बात से वज़ीर को घृणा होने लगी और क्योंकि उसकी अब जो ताकत थी वो कम हो रही थी का, काटी जा रही थी तो उसको अब गुस्सा आने लगा। उसने कई बार नए हकीम यानी खलील को अपनी हद में रहने के लिए कहा, लेकिन खलील को अब <clears throat> ताकत का मज़ा आने लगा था। उसको उसने खलील ने वज़ीर की बातों को नहीं सुना। दूसरी तरफ़ वज़ीर अब अपनी खोई हुई प्रतिष्ठा को वापस पाना चाहता था। वज़ीर बड़ा ही चालाक आदमी था और वह अब राजा को खलील के बारे में भड़काने लगा। वह कहने लगा कि जो खलील है, वह आपके खिलाफ साजिश रच रहा है, वह एक जासूस है। राजा ने अपने विश्वास पात्र नौकरों को भी इसमें शामिल किया और वह राजा को खलील के खिलाफ भड़काने लगे।
झूठ भी सच दिखाई देने लगती है जब वह बार बार बताई जाती है। और इसी का असर हुआ कि पहले जो सुल्तान इन बातों को नहीं ध्यान देता था, बाद में उसको वे सब ठीक लगने लगे और वह भी खलील पर शक करने लगा। इसी बात का वज़ीर ने फ़ायदा उठाया और खलील के ख़िलाफ़ राजा को भड़का दिया। और एक दिन राजा को विश्वास हो गया कि खलील वास्तव में ही एक जासूस है और उसे मृत्यु दंड दे दिया। खलील को प्रिजनर बनाया गया, यानी कि कैदी बनाया गया और सुल्तान के सामने हथकड़ियों के, हथकड़ियों में लाया गया। खलील को अब उसके टीचर की बात याद आई कि उसे ज़्यादा देर नहीं रुकना चाहिए था, लेकिन अब तक बहुत देर हो चुकी थी। राजा ने खलील की एक भी बात न सुनी, बस उसने सीधा हुक्म दे दिया कि खलील की गर्दन काट कर लाई जाए। फिर खलील से पूछा, हकीम तुम अपनी आखिरी इच्छा बताओ। तो खलील कहता है कि हाँ जी, मैं, मेरी एक इच्छा है। तो सुल्तान कहता है कि जल्दी बताओ, मैं इसे पूरा करना चाहता हूँ। खलील कहता है, सर मैं आपका एक वफादार नौकर रहा हूँ और इतने सालों तक मैंने आपकी सेवा की है। जब मुझे अब मरना है तो भी मैं यही कहता हूँ कि मैंने कभी भी धोखा नहीं दिया। बस आप याद कीजिए कि मैंने कैसे राजकुमार का इलाज किया, राजकुमार के साथ ही आपका और दूसरे दरबारियों का कितनी बीमारियों से इलाज किया। इन सभी इलाज कर, करने में इस किताब का हाथ है। और खलील ने एक बहुत मोटी किताब अपने कपड़ों में से निकाली, राजा को दिखाते हुए बोला, जब भी मैं किसी आदमी का इलाज करता हूँ तो मैं इस किताब को ज़रूर पढ़ता हूँ और यह किताब मुझे बताती है कि दवाई कैसे देनी है। अगर आपके पास यह दवाई रही तो आपको किसी हकीम की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप भी सभी बीमारियों का इलाज कर सकते हैं। मैं इसको आपको गिफ्ट में देना चाहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप पूरा जीवन हेल्दी रहें, स्वस्थ रहें। खलील ने राजा को, सुल्तान को वह किताब दे दी और कहा कि इस किताब को ज़रूर पढ़ें जबकि मुझे फांसी की जगह पर भेजा जा रहा है। और जब पहरेदार मेरा कटा हुआ सिर लेकर आएँगे तो मैं हर बात का जवाब दूँगा जो आपको इस किताब में समझ में ना आए। राजा ने <clears throat> पहरेदार को इशारा किया कि खलील को ले जाओ और फिर वह किताब पढ़ने लगा। राजा पेज बदलता गया और इसके लिए उसको अपने थूक का इस्तेमाल करना पड़ा, जो कि बार बार उसकी उंगली से लगकर और किताब पर लगता और किताब से वापस उसके मुँह में आ जाता। जब तक हकीम यानी खलील का सिर दरबार में लाया गया, सुल्तान को चक्कर आने लगे थे। तो उसने खलील के सिर से पूछा, मैं, मुझे चक्कर क्यों आ रहे हैं? क्या कारण हो सकता है? सभी जो उपस्थित थे उनके आश्चर्य के हिसाब से जो सर था वह बड़े पागलों जैसी हँसी हंसने लगा। हा हा हा। तुम ओ ना फरमान सुल्तान, तुम इस, तुम्हें यही, तुम्हारे साथ यही होना चाहिए था। डिजर्व का मतलब होता है तुम्हारे भाग्य में यही होना चाहिए था। मैंने तुम्हारी सेवा की पूरी ईमानदारी के साथ, लेकिन तुमने एक वज़ीर की सुनी जो कि तुम्हें गलत सलाह देता था। तुम्हें पनिशमेंट मिलनी चाहिए, तुम्हें सज़ा मिलनी चाहिए, क्योंकि तुम इस तुम राजा बनने के हकदार नहीं हो। तुमने एक वफादार हकीम को मौत की सज़ा दी है, अब तुम्हें भी मौत की सज़ा मिलनी चाहिए, क्योंकि और अब तुम भी मेरे साथ मरने जा रहे हो। तुम्हारे अब कुछ ही सांस बचे हुए हैं। सुल्तान को यह सुनकर झटका लगा। मैं कैसे मर सकता हूँ? उसने गुस्से में पूछा। सर बड़ी ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा और कहा, जो किताब तुम्हारे हाथ में है यह मौत की किताब है। मैंने तुम्हें यह पढ़ने के लिए कहा था और तुमने इसे पढ़ना शुरू कर दिया एक एक पेज का पलट कर। ऐसा करते समय तुम्हें अपना थूक इसके साथ लगाना पड़ा और इस किताब पर के हर पेज पर एक जहर लगा हुआ था जो तुमने बिना जाने चाट लिया। अब तुम मरने जा रहे हो मेरे साथ। Good bye. इन्हीं शब्दों के साथ सर चुप हो गया। सुल्तान को अब बेहोशी छाने लगी और वह बड़ी खतरनाक हो गई। उसकी छाती में दर्द होने लगा और कुछ ही देर में वह गद्दी से गिर गया और मर गया, जैसे कि एक मछली बिना पानी के। यह सब देखकर सभी दरबारी और अमीर आदमी अविश्वास और आश्चर्य से भर गए। धन्यवाद।